हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे यूज़फुल एनिमल्स के बारे में। ये है जीके का और ये है क्लास थर्ड का, ठीक है। क्लास थर्ड का जीके हम पढ़ेंगे और साथ ही साथ इसमें क्या पढ़ेंगे, यूज़फुल एनिमल्स। अब देखिए एनिमल्स के बारे में क्या पढ़ेंगे हम। Animals are useful to us in many ways. जो एनिमल्स होते हैं वो हमारे लिए बहुत यूज़फुल होते हैं, बहुत ही तरीक़ों से। क्यों होते हैं? क्योंकि वी गेट मिल्क, हमें उनसे क्या मिलता है? मिल्क मिलता है, एग अंडे मिलते हैं, मीट मिलता है, ऊल मिलता है, हनी मिलता है, सिल्क मिलता है। किससे? ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलती हैं? एनिमल से। तो ये चीज़ें हो गई, यहाँ से हमें इतनी चीज़ें जो हमारे लिए ज़रूरी हैं वो मिलती हैं। और साथ ही साथ animals also use to carry loads. Animals का हम यूज़ किस लिए करते हैं? उनके ऊपर हम आपका लोड रखते हैं या फिर कोई सामान को लाद के एक जगह से दूसरे जगह पे ले जाते हैं। प्लग फील्ड यानी कि खेत जोतने का भी काम करते हैं। और जो हमारा तांगा होता है उसमें भी आप देखते हैं कि एक घोड़ा लगा होता है जो कार्ट को यानी कि जो गाड़ी को खींचता है। और साथ ही साथ जो useful animal होते हैं वो हमारे गार्ड यानी कि घर की जो है वो सुरक्षा भी करते हैं। तो आइए यहाँ पे देखते हैं कितने यूज़फुल एनिमल्स हैं, इन सभी के बारे में हमें पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या है। पहला है आपका tick the correct answer and complete the sentence, यानी कि हमें क्या करना है, सेंटेंस को पढ़ना है और जो भी यहाँ पे फिल करना है उसे फिल करना है और साथ ही ये भी बताना है कि कौन सा इसमें सही है। तो लिखा है question, we get milk from, milk is good for health. Milk हमें किससे मिलता है और मिल्क हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। तो ऑक्स, बुल या काऊ। तो आप सभी को पता है कि हमें मिल्क कहाँ से मिलता है, काऊ से। तो यहाँ पे हम लिखेंगे C O W cow. Second number पे आते हैं, we get eggs from, eggs help us building muscles, यानी कि जो हमारी मसल्स हैं बॉडी की वो कौन बिल्डअप करता है, एग उसमें हेल्प करता है, ठीक है। तो एग हमें कहाँ से मिलता है, अंडे हमें कहाँ से मिलते हैं, कॉक मुर्गा, चिक मतलब बच्चा होता है जो आपका होता है मुर्गी का, और हैन यानी कि मुर्गी। तो हमें अंडा कहाँ से मिलता है दोस्तों, तो ये हमें मिलता है हैन से। तो यहाँ पे हम क्या फिलअप करेंगे, एच ई एन। क्या फिलअप करेंगे, एच ई एन, ठीक है। क्या लिखेंगे, एच ई एन, हैन। तो हैन से हमें क्या मिलता है, अंडा मिलता है। और अंडा क्या करता है, हमारी मसल्स को बिल्ड करने में मदद करता है। चलिए आगे आते हैं थर्ड नंबर पे। थर्ड नंबर क्या है, we get honey from dash. Fill up करना है हमें यहाँ पे, honey help to fight infection. देखिए अगर आप आ, हनी का यूज़ करते हैं यानी कि हनी आप खाते हैं तो ये आपके बॉडी में जो भी इन्फेक्शन होता है उससे आपको क्या करता है, ये बचाता है, आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो हमें जो हनी होता है वो कहाँ से मिलता है, हनी बी, लेडी बग या वास्प, ठीक है, वेस्प। तो ये हमें कहाँ से मिलता है, हनी बी से। तो दोस्तों हम यहाँ पे क्या फिलअप करेंगे, यहाँ पे हम फिलअप करेंगे honey bee, H O N E Y honey H O N E Y honey, B double E bee, honey bee. और टिक किस पे करेंगे? पहले वाले पे, हनी बी पे। चलिए आगे आते हैं। We get wool from fill up, fill up से। उसके बाद है wool is use to make woollen cloth, यानी कि जो हम ठंडी में कपड़े पहनते हैं वूलन क्लॉथ, उसको बनाने के लिए क्या यूज़ करते हैं हम? ऊन का यूज़ करते हैं। और ऊन हमें कहाँ से मिलता है? तो है शिप, डियर, मंकी। तो आप सभी को पता है कि ऊन हमें कहाँ से मिलता है? शिप से मिलता है। तो यहाँ पे हम क्या भरेंगे? Sheep, S H double E P, sheep. ठीक है, तो दोस्त ये हो गया। और आगे भी अभी बचे हुए हैं कुछ और भी यूज़फुल एनिमल्स, उनके बारे में भी पढ़ लेते हैं। देखिए फाइव नंबर क्या है आपका, we get silk from, silk is use to make silk cloth, यानी कि जो रेशम के कपड़े होते हैं वो किससे बनते हैं? तो सिल्क हमें कहाँ से मिलता है? अर्थवॉर्म, ठीक है, एंगल वॉर्म या सिल्क वॉर्म। तो ये हमें मिलता है आपका सिल्क वॉर्म से। तो यहाँ पे हम क्या फिल करेंगे दोस्तों? Silk worm, S I L K silk, W क्या फिलअप करेंगे दोस्तों? सिल्क वॉर्म। तो लिखेंगे S I L K silk, W O R M. ठीक है, तो सिल्क वॉर्म से हमें क्या मिलता है? सिल्क, यानी कि रेशम के कपड़े मिलते हैं। चलिए आगे आते हैं। The dash guards our home, it bark at strangers, it is the faithful animal, यानी कि बहुत ही भरोसेमंद जानवर होता है और जब भी आपके घर पे कोई स्ट्रेंजर आता है, कोई बाहरी व्यक्ति आता है, तो उसके ऊपर ये क्या करता है? भौंकता है। तो ये कौन है? हॉर्स, डॉग या कैट? तो आप सभी को पता है ये क्या है? डॉग। तो यहाँ पे हम लिखेंगे डॉग। ठीक है, ये हमारे घर की क्या करता है? सुरक्षा भी करता है। चलिए आगे आते हैं। सेवन नंबर है the the dash an is an animal that carries heavy loads on his back, it is also known beast of burden. तो देखिए ऐसा कौन सा जानवर है जिसके ऊपर हम आ, आ, लोड लादते हैं और एक जगह से दूसरे जगह पे लेके जाते हैं? जेब्रा, डोंकी या जिराफ। तो क्या होगा ये? डोंकी। ठीक है, तो डोंकी को हम और एक नाम से जानते हैं, बीस्ट ऑफ बर्डन के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे हम क्या फिलअप करेंगे दोस्तों? डोंकी। ठीक है, चलिए अब आगे आते हैं। ठीक है, एट नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। एट नंबर क्वेश्चन हमारा क्या लिख कह रहा है, चलिए थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं फिर पढ़ते हैं। यह है last, the dash is an animal draws carriage और cart is also use for riding. तो ऐसा कौन सा एनिमल है जिसे हम कार्ट चलाने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, तांगा चलाने के लिए यूज़ करते हैं और साथ ही साथ इसके ऊपर बैठ के हम राइडिंग भी करते हैं। तो ये फॉक्स, बियर या हॉर्स? तो इसका आंसर होगा दोस्तों हॉर्स। तो हॉर्स के ऊपर लोग बैठ के राइडिंग भी करते हैं और साथ ही साथ इसके ऊपर ये क्या करता है, तांगा खींचने के भी काम में आता है। तो दोस्तों आपको ये इतनी चीज़ें समझ में आई होंगी और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ आएंगी। एंड फाइनली वीडियो देंगे। Thanks for watching Sudhir tutorial.